हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं electrosteel casting की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो एज एन electrosteel casting में आप देख रहे हो कि स्टॉक में आज यहाँ पे वॉल्यूम अपसर्ज सही था। ओवरऑल 17 मिलियन का वॉल्यूम रहा और जो मोमेंटम था एटलीस्ट 5 टू 6% का मूव अपन को देखने को मिला। आ, सुबह भी मैंने बताया था, प्रीमियम ग्रुप में भी मैंने बताया था इसका, और वहाँ पे ये उस टाइम पे चल रहा था यहाँ अपना 210 212 के करीब, और एट that time मैंने इसको बताया था, वहाँ से मोमेंटम आ गया क्योंकि ये स्टॉक नियर ब्रेकआउट है, इसीलिए इसके बारे में मैं थोड़ा फोकस्ड हूँ। यहाँ पे अगर आप देखें तो स्टॉक में जो भी अपना अपमूव देखने को मिला है यहाँ पे 225 आएगा, इसके बाद इसमें ब्रेकआउट के चांसेस बनते हुए नजर आएंगे because psychological level पे सस्टेन करना इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पहले भी दो बार रिजेक्शन आ चुके हैं, यहाँ दो बार आए, इस जोन में तीन चार बार आए, यहाँ भी रिसेंट रहा था फोर्थ सितंबर। तो भाई यहाँ पे 225 के ऊपर अगर सस्टेन कर लेता है तो यहाँ पे एक अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। स्टॉक यहाँ पे 240s और 250s के टारगेट के लिए रैली करते हुए नजर आएगा। अब 240 250 मैं क्यों बोल रहा हूँ, because RSI देखें तो बहुत कूल डाउन हो चुका है already, moving average cross over हो रहा है यहाँ पे आरएसआई में, और यहाँ पे अब स्टॉक तेज़ी पकड़ते हुए नजर आएगा। और सेम अगर वीकली टीएफ भी यहाँ पे अगर नोटिस करते हैं तो ये भी काफ़ी कूल डाउन है, चल सकता है because एक टाइम पे आरएसआई यहाँ पे ट्रेल करता था 88 और ये लंबे टाइम तक बुलिश रहा था। यहाँ पे ये मई 23 से जो बुलिश मूव इसमें रहा था वो था फेब 24। फाइनली स्टॉक अब फिर से उसी जोन में री एंट्री ले रहा है, तो स्टॉक काफ़ी लंबे टाइम बाद तेज़ी पकड़ रहा है, इसीलिए इस पर नज़र है मेरी। और आप देख सकते हो इसको आने वाले दिनों में भी ये एक अच्छा पोटेंशियल बनाते हुए नजर आएगा। फिलहाल वह जो थोड़ी सी दिक्कत है वो है अपने यहाँ पे ब्रेकआउट की। ब्रेकआउट देता है तो ये स्टॉक बहुत अच्छे से चलते हुए नजर आएगा और टू फिफ्टीज़ के बाद फिर ये टू सेवेंटी फाइव, थ्री हंड्रेड के लिए भी रैली करेगा because corrected काफ़ी है स्टॉक और यहाँ पे जोन में लंबे टाइम से फंसा रहा। यहाँ पे अगर नोटिस करते हैं तो इसी जोन में स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा था 154 डेज से, और ओवरऑल जो यहाँ पे फॉर्मेशन क्रिएट होती थी वो इस जोन के साथ ऐसी रहती थी। और अभी भी अगर आप देखें तो यहीं से अपना बाउंस हो रहा है, इसी के ऊपर जो सपोर्ट बन रहे हैं इसी जोन के ऊपर वही सपोर्ट बाउंस कर रहे हैं। तो बहुत मल्टीपल कंफर्मेशन है अपने कि भाई स्टॉक चल सकता है। ट्वेंटी डे ईएमए के ऊपर ऑलरेडी चल रहा है और ट्वेंटी, ट्वेंटी डे ईएमए से ज़्यादा दूर भी नहीं है। वीकली टीएफ भी अगर देखें तो काफ़ी चल सकता है। तो इस स्टॉक में मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। और स्टॉक में अगर आप देखें तो बस ये रेजिस्टेंस का एक छोटा सा हर्डल रहेगा और काम करते हुए नजर आने वाली एक अच्छी रिकवरी रही है। रिसेंटली स्टॉक का डिविडेंड था वो 90 पैसे का डिविडेंड था, सिक्सटीन अगस्त एक्स डेट था और ट्वेंटी सितंबर वो पेमेंट रहेगा। तो डिविडेंड भी स्टॉक का सही रहा है। रही बात इसके रिजल्ट की, तो रिजल्ट मैंने ऑलरेडी एक और वीडियो में डिस्कस किया है, वो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। तो I hope यहाँ पे मैंने electrosteel अच्छे से क्लियर कर दिया कि स्टील में, electrosteel में क्या मूव रह सकता है, कहाँ तक ये चलने वाला है। बस थोड़ी सी समस्या है ब्रेकआउट की, तो मेरे अकॉर्डिंग अगर बाय कर रहे हो जैसे आप तो 225 के ऊपर सस्टेन कर लेने दो तब बाय करो, या फिर अगर कोई छोटा मोटा पुल बैक है 217 पे, क्योंकि अगर यहाँ पे वन आर टी एफ को आप देखते हैं तो वन आर टी एफ में अभी अभी काफ़ी गैपिंग है, तो पुल बैक की संभावनाएं तो नहीं लग रही, बट बाय एनी मीन्स जैसे छोटा मोटा अगर पुल बैक रहता है 2-3 पॉइंट तो वहाँ देख सकते हो। बाकी stock is good to go for the long. और यहाँ पे अच्छे टारगेट की एक उम्मीद है 225 के बाद। काफ़ी लंबे टाइम से यहाँ भी ब्रेकआउट नहीं हुआ। अगर आप ओवरऑल यहाँ से कैप्चर करते हैं तो टाइम फ्रेम आपको भी दिखेगा 42 डेज हो चुके हैं, बार बार रिजेक्शन मिल रहा है, तो अब कोशिश वापस से हो रही है।
तो आई होप यहाँ पे मैंने electrosteel casting अच्छे से क्लियर कर दिया, सारी चीज़ें बता दी क्या पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं, कहाँ क्या रह सकता है। बाय एनी मीन्स अगर स्टॉक में कोई अनइवननेस आ जाए, अनसर्टेनिटी आ जाए, तो भाई ये अगर ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाती है तो इसके बाद स्टॉप लॉस सेट कराइएगा। इस ट्रेंड लाइन के बाद वीकनेस है, तो ये ट्रेंड लाइन टूटती है तो वीकनेस आएगी, क्योंकि लंबे टाइम से इसी ट्रेंड लाइन के साथ चल रहा है। तो ये ट्रेंड लाइन आपका स्टॉप लॉस का काम करेगी और ऊपर के लिए टारगेट आपके सामने है। तो स्टॉक में कल के लिए अगर कोई छोटा मोटा सपोर्ट भी है तो 218 रहेगा भाई, ये वाला पहला सपोर्ट बनता है, और नेक्स्ट सपोर्ट इसके बाद रहेगा 214 के आसपास। तो ये कुछ अपने सपोर्ट है। तो आई होप यहाँ पे electrosteel casting मैंने अच्छे से कवर कर दिया। एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव सेशंस भी लेता हूँ मार्केट आवर में सुबह 10 बजे से 1 बजे तक और शाम 9 बजे भी लाइव आता हूँ। तो आप अपनी QUERIES क्लियर कर सकते हैं, लाइव सेशन में इंटरेक्ट कर सकते हैं, यूट्यूब पर स्ट्रीम होते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं, तो मिल आप वहाँ पर मिलके QUERIES क्लियर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.